सब्सक्राइब करें डी क्रिकेट चैनल को और बैल आइकन को क्लिक करें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर ख़बर पहुँचे आपके पास सबसे पहले हेलो फ्रेंड्स डिजायर क्रिकेट में आप सभी का स्वागत है विराट कोहली के आउट होने के बाद रोहिश शर्मा ने जो पंत के साथ किया उससे जीत लिया करोणों का दिल जी हाँ विशकप 2019 में भारत और इंगलेंड के बीच खेले गए मैच में इंगलेंड ने निर्धारित 50 ओवर्स में भारत को 338 रनों का लक्ष दिया उस लक्ष का पीछा करनूत्री भारती शुरुवात काफी खराब रही लोकेश राहूल सुनने पर आउट हो गयें परन्तु कप्तान विराट कोहली और रोहिश शर्मा ने पारी को जोड़ना शुरू किया और दोनों के बीच 138 रनों की साजयदारी हुई परन्तु उन तीसवे ओबर में प्लंकेट की एक गेन पर कप्तान विराट कोहली आउट हो गयें उसके बाद क्रेज पर आये पहली बार विशुकप में खेलने वाले रिशब पंथ जो काफी खबराय हुए थें लेकिन कैमरे में देखा गया कि रोहिर शर्मा लगतार रिशब पंथ को समझाय जा रहे थें शायद रोहिर शर्मा रिशब पंथ का मनोबल बढ़ा रहे थें रोहिर शर्मा बार बार रिशब पंथ को ये समझा रहे थें वो अपना नैचुरल गेम खेलें और किसी भी तर का दवाव अपने उपर ना लें। परंतु अपनी पहली गेंद क्हेलते ही एक बार फिर से रिशपपन दवाव में आ गये और जल्दवाजी में रन लेने की कोशिश की। और अब रोहे शर्मा पर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ दी क्रिकेट को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद